नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे इस YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बालकों के समस्यात्मक व्यवहार में एक प्रमुख समस्यात्मक व्यवहार बालकों में देखने को मिलता है और वह है मूत्र त्याग करना, बिस्तर पर पेशाब कर देना। यूँ तो छोटे बालक जो होते हैं दो तीन चार पाँच छः महीने का, वह बालक जन्म से लेकर के छः माह का बालक बिस्तर पर तो पेशाब करते हैं, क्योंकि तब उनका मल मूत्र त्याग करने का जो नर्व होता है, तंत्रिकाएं होती हैं, उस पर उनका संयम नहीं होता है, इस कारण वो बिस्तर गीला करते हैं। यह एक समस्यात्मक व्यवहार है। और जब बालक अनियंत्रित तरीके से, अनैच्छिक तरीके से सोते समय रात को या रात्रि के समय बिस्तर गीला करते हैं, पेशाब कर देते हैं, तो यह स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती है, समस्यात्मक व्यवहार हो जाता है। हम डरते हैं बालक को किसी दूसरे के घर में ले जाने के लिए, कैसे दूसरे घर में ले जाए, कैसे दूसरे के घर में सुलाए उसको कि जब वो सोएगा तो रात में तो पेशाब कर देगा। तो आप ये देखो, कोलमैन का कहना है, उन्होंने जब अध्ययन किया तो पाया कि बालकों में और पुरुषों में मूत्र त्याग की, बिस्तर गीला करने की जो आदतें हैं वह स्त्रियों की तुलना में काफ़ी हद तक ज़्यादा होता है। बालक जहाँ गहरी नींद में बिस्तर गीला करते हैं, वहीं पुरुष हल्की नींद में पेशाब त्याग कर देते हैं। हाँ, कई बार स्त्रियां भी पेशाब बिस्तर पर कर देती हैं और मैंने तो देखा है अपने गांव में भी, अपने रिश्तेदारों में देखा, दूर दराज के हमारी चाची थी तो बिस्तर पर पेशाब कर देती थी। उम्र कम था, बच्चों पहले तेरह चौदह साल की लड़कियां थीं, उनकी शादी हो जाती थी तो बहुत छोटी उम्र में आई हुई थी, शायद उनको डर लगता होगा और वो पेशाब रात्रि में कर देती थी। तो सासू माँ थी, सासू माँ तो उनको कहती थी कि कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, चलो उनके बिस्तर को धो दिया, सुखा दिया। लेकिन जब जेठानियों को पता चल गया कि अरे ये तो बिस्तर पर पेशाब करती है, तो बड़ा तहलका मचा गांव में। आज मैं जब पढ़ती हूँ तो मुझे ऐसा एहसास होता है कि असुरक्षा असुरक्षा की भावना के कारण कि ग्यारह बारह साल की लड़की उसकी शादी कर गई, कर दी गई पच्चीस से तीस साल के लड़के के साथ, तो डर जाती है और डर के कारण वो बिस्तर पर पेशाब कर देती है।
अब मुझे एहसास होता है जैसे जैसे मैं जीवन की ऊंचाइयों को, यानी उम्र की ऊंचाइयों को छू रही हूँ, मतलब साठ की अवस्था को प्राप्त जब करने जा रही हूँ, तब मुझे जो बचपन की सुनी हुई बातें थीं अब मुझे व्यवहारिकता में देखने को मिलती है। और जब मैं पढ़ती हूँ तो मुझे पता चलता है कि जब आप छोटे बालक, छोटी लड़कियों को, ग्यारह बारह साल की लड़कियों को किसी पुरुष के साथ, युवा भी नहीं, पच्चीस तीस साल के पुरुष के साथ जब शादी कर देते हैं, तब वो उस लड़की में असुरक्षा की भावना पनप जाती है। आज की तरह ना तो फ़ोन हुआ करता था, ना अपने माँ से बात करती थी, ना अपने पीहर वाले रिश्तेदारों से बात कर सकती थी, और उनको ससुराल में रहना पड़ता था। छोटी छोटी लड़कियाँ हुआ करती थीं। तब इस स्थिति में पेशाब कर देती थी, जिसको आप सब पढ़े होंगे बेमेल विवाह, इसको बेमेल विवाह कहेंगे, जिसकी उम्र में दुगना अंतर है। लड़की है अगर बारह साल की है तो लड़का चौबीस साल का है, या पच्चीस छब्बीस तीस साल का है तो दो दो गुना से भी ज़्यादा। तब उनमें पेशाब त्याग करने की भावना पनप जाती थी। अनैच्छिक मूत्रस्राव जो है परिवार के सदस्यों के लिए एक समस्या है। समस्या तो बता ही रहे ना कि मान लो चौदह साल की लड़की है या पंद्रह साल की लड़की है या पंद्रह साल का लड़का है या पुरुष है, रात्रि में सो रहा है, बिस्तर को गीला कर रहा है। अब सर्दी का मौसम है, मान लो रात में बिस्तर पर बिस्तर को गीला कर दिया तो गद्दे हैं, तकिया है, पेशाब तो थोड़ा नहीं होता है, आपको पूरा पेशाब निकलता है। छोटे बच्चे को थोड़ी पेशाब होती है, बड़े बच्चों को तो, बड़े लोगों के तो बड़ा पेशाब निकलता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता है, तो उसके कारण सारा गद्दा तकिया सारा गीला हो जाता है, बिस्तर गीले हो जाते हैं और फिर उनको बार बार धोना सुखाना एक समस्या हो जाता है, एक मुश्किल का भरा काम हो जाता है। अब हम देखते हैं कि क्या कारण है, किन कारणों से लोग बिस्तर को गीला करते हैं। तो इसको रटने जैसी बात नहीं, खुद सोचो, थोड़ा दिमाग में जोर लगाओ कि क्या कारण हो सकता है। एक तो कारण मैंने अपनी कहानियों के माध्यम से बताया कि बिस्तर इसलिए गीला करते हैं, उनको डर रहता है, रात में उसको डरा देते हैं। और पहले लाइट हुआ नहीं करती थी, मिट्टी के तेल की ढिबरी जिसे आप लोग बोलते थे, लालटेन, यही हुआ करता था। आज से तीस चालीस साल पहले गांव में बिजली थी नहीं, आज भी कई गांवों में बिजली नहीं। तो जब अंधेरा हो जाता था, है ना, और कमरा अंधेरा है, अंधेरा पूर्ण है, अंधकार में है, तो उस स्थिति में अगर उस लड़की को या पुरुष को या किसी को सुला दिया जाता है तो डर के मारे उनकी पेशाब निकल जाती है। कई बार अधिक ठंड के कारण पेशाब निकल जाता है, जैसे सर्दी का मौसम है, रात में कोई पानी उन्होंने पिया, दूध पिया और पेशाब लग रहा है, फिर भी उठ के पेशाब करने नहीं जा रहे हैं आलस्यवश, तो पेशाब गहरी नींद में वो बिस्तर पर कर देते हैं।
अधिक मात्रा में एक कारण ये भी हो सकता है कि अधिक मात्रा में अगर दूध या तरल पदार्थों को रात्रि में पिलाया जाता है और फिर उसके कारण भी उनको पेशाब निकल जाता है। कई बार आप देखते हैं कि जब बालकों को मारा पीटा जाता है, जानबूझकर उनकी उपेक्षा की जाती है, उनको प्यार नहीं दिया जाता है, उनको तिरस्कृत किया जाता है, उनको दंडित किया जाता है, तो बालक अपने उपेक्षापूर्ण व्यवहार के बदला लेने के लिए, बदले की भावना से, बदले की भावना से प्रेरित होकर के बिस्तर पर पेशाब त्याग करता है। कई बार आप देखते हैं कि जब कोई बालक भयावह स्वप्न देखता है रात में, ऐसे डरावना स्वप्न देख लिया तो डर के मारे उसकी पेशाब निकल जाती। कई बार ईर्ष्या भी एक बड़ा कारण है। कैसे ईर्ष्या? कहोगे कैसे ईर्ष्या? छोटे बालक में ईर्ष्या कहाँ से आई? जो ईर्ष्या की भावना है हमें जन्म से ही हमें प्रकृति ने अब भगवान ने दे दिया है। इसीलिए आप देखोगे कि जब पहला बच्चा पैदा होता है, बड़ा होता है और दूसरा बच्चा का आगमन होता है, तो बड़े बच्चे छोटे बच्चे को नहीं चाहते हैं कि मेरी माँ की गोदी में रहे, नहीं चाहते पिताजी इसको गोदी में लें, नहीं चाहते कि माता उसको अपनी गोद में लेकर स्तनपान कराए, नहीं चाहता वो बालक कि माता हमें छोड़कर उस बालक को, उस शिशु को अपने साथ लिटाए। उसको अकल नहीं होता है, लेकिन उसके अंदर ईर्ष्या की भावना कूट कूट कर भरे रहता है सिबलिंग्स में। तो ईर्ष्या के कारण जब बालक को अपनी माँ से, अपने पिता से अलग कमरे में अलग लोगों के साथ सुलाया जाता है, तो बालक ईर्ष्यावश मूत्र का त्याग बिस्तर पर कर देता है। अब पता चलेगा माँ को, वह सोचता है कि अब माँ को पता चलेगा बिस्तर मैंने गीला कर दिया, कल उठेगी, कल अपने आप धोएगी, सुखाएगी। बच्चे कितनी अकल होती है। और मैंने आपको बताया, इसके बावजूद कई कारण ऐसा होता है कि जैसे मैंने आपको बताया ना कि न्यूरे न्यू, न्यूरन्स प्रॉब्लम होता है कि पेशाब करने का या मल मूत्र त्याग करने का या नींद आने का या भूख लगने का सेंटर्स होते हैं हमारे ब्रेन में। अगर तंत्रिकाएं काम नहीं करती हैं, अनियंत्रित होती हैं, तब भी बालकों में मूत्र त्याग की भावना हो जाती है और अनैच्छिक रूप से पेशाब निकलने लगता है। इसे बालक का कोई दोष नहीं होता, पुरुष का कोई दोष नहीं होता, स्त्री का कोई दोष नहीं होता, बल्कि अपने आप मूत्र संस्थान में अगर कोई बीमारी हो गई है, न्यूरन्स में कोई बीमारी हो गई है, तो अनैच्छिक यूनिरेसिस जिसको कहते हैं, अनैच्छिक मूत्र त्याग की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, जिसको हम बिस्तर गीला करना कहते हैं। नाड़ी संस्थान जो मैंने अभी आपको बताया ठीक प्रकार से परिपक्व नहीं है, वो नियंत्रित नहीं कर पा रहा है, उन जो नेफ्रॉन्स हैं, आपको बताएं पेशाब की जो किडनी के स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन होता है और ब्रेन की structural and functional unit neuron होता है। तो न्यूरॉन का, तंत्रिकाओं का अगर किडनी की कोशिकाओं के साथ अच्छा तालमेल नहीं है तो वो कंट्रोल नहीं कर पाता है और ऐसी स्थिति में अनैच्छिक मूत्रस्राव बिस्तर पर हो जाता है। इसके बाद कोलमैन ने कहते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया था, कोलमैन ने कहा कि स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों और बालकों में मूत्र त्याग की प्रबल भावना देखी जाती है। तो जो उन्होंने अपने अध्ययन किए, तो अध्ययनों के दौरान उन्होंने ये पाया कि मूत्र त्याग शारीरिक रोग से कहीं ज़्यादा मनोवैज्ञानिक रोग है। और उन्होंने चार कारणों पर विशेष ध्यान दिया। पहला दिया, पहला क्या कहा, चिंता की अप्रत्यक्ष अभिव्यक्ति के कारण ऐसा हो रहा है। दूसरा उन्होंने कहा, माता-पिता बालकों के साथ आक्रामक व्यवहार करते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, तब अचेतन विरोध की अभिव्यक्ति के लिए बालक बिस्तर पर पेशाब करता है। चौथा, उन्होंने अपने अध्ययनों से पाया कि माता-पिता का ध्यान आकर्षित करने के लिए और उनसे सहायता प्राप्त करने के लिए, उनका प्यार पाने के लिए, उनके गोदी में आने के लिए बालक बिस्तर पर पेशाब त्याग करते हैं। इसके बाद अपरिपक्वता और संवेगात्मक उथल-पुथल का सूचक है बिस्तर पर पेशाब करना। तो ये तो कारण हुए। अब हम देखते हैं कि इसका उपचार क्या कर सकते हैं, कैसे इसका क्या उपचार होगा, व्हाट इज द ट्रीटमेंट. तो मैंने पहले भी कहा और आज भी कहूँ, कह रही हूँ, समस्या जहाँ है वहीं समाधान है। पहले समस्या ढूंढो, समस्या क्या है, बालक किन कारणों से बिस्तर गीला करता है। कई बार आप देखते हो बच्चे एक दो साल के अंतराल में बच्चे हो जाते हैं, माता-पिता अपने छोटे बालक को, बड़े बालक को अपने छोटे बालक से अलग सुलाता है, क्योंकि माँ एक साथ दो बच्चों के नहीं सुला पाती है, उतना नहीं कर पाती है, तो अपने छोटे शिशु को किसी परिवार के दूसरे सदस्य के साथ सोने को दे देती है और खुद छोटे बालक के साथ साथ लेकर के सुलाती है। तब ऐसी स्थिति में बालक उपेक्षित महसूस करता है, तब बालक पेशाब करता है तो उसका उपचार क्या है? बालक को खूब लाड़ प्यार करो। जब बालक गहरी नींद में आ जाए तब उसे उठा करके अपने जो परिजन के साथ सुलाना चाहते हैं, सास ससुर के साथ सुलाना चाहते हैं, माता पिता के साथ सुलाना चाहते हैं, वहाँ जाकर उनको सोने दें। उनको ऐसा नहीं एहसास हो कि माँ तो छोटे भाई बहन को प्यार करती है और मुझे नहीं करती है। और अगर बालक पेशाब बिस्तर पर कर दिया है तो सुबह उठकर डांटिए मत उसको, मारिए मत उसको, फटकारिए मत उसको, लज्जित मत कीजिए दूसरे के सामने, बल्कि उसे प्यार से समझाओ। प्यार से समझाओ कि बिस्तर गीला करना अच्छा नहीं होता है। उसे कहानियों के माध्यम से समझाओ कि बिस्तर गीला करना अच्छी बातें नहीं होती हैं। इसके बाद कभी भी बालक को सोते समय भूत प्रेत वाली कहानी मत सुनाओ। कई माताएं, कई पिता अपने बालक को डराने के लिए भूत और प्रेत की कहानी सुनाते हैं। इस संदर्भ मुझे एक बात याद आई। मेरे हस्बैंड भी, मेरा छोटा बेटा था तो उसको डराते थे। जब कभी आते तो कहते अरे भूत आया, भूत की डरावनी आवाज़ निकालते हैं और कहते मोमबत्ती की तरह गल गल करके भूत गिरता है। अब ये स्थिति ये हो गई, दो चार बार उसने सुना अपने पापा से, तो अब अकेले जो बाथरूम है वहाँ तक जाने में डरता कि मैं तो नहीं जाऊँगा, अरे वहाँ तो भूत होगा। और वो इतना डर गया था अंदर, छोटे बच्चे थे तो मैं मुझे उठा करके उसको ले जाना पड़ता, लाइट जलाता, हम कहते, मैं कहती बेटा यहाँ देखो कोई भूत नहीं है, तुमने कहाँ से भूत प्रेत की कहानी सुन ली। तो जब माता पिता मज़े मज़े में एंजॉय करने के हिसाब से बालकों को भूत प्रेत की इस तरह की डरावनी घटनाएं सुनाते हैं, डरावनी कहानियाँ सुनाते हैं, तो बालक के जो छोटा सा भोला बालक है, उसका जो दिमाग है, नाजुक दिमाग है, उस दिमाग में वो बातें बैठ जाती हैं और बालक फिर डरने लगता है और डर करके पेशाब कर लेता है। कई बार बालक, मैंने पहले कहा, तिरस्कृत होने पर, उपेक्षित होने पर, दूसरे अपने माता पिता सहायता प्राप्त करने के लिए, अपने माता पिता के प्यार पाने के लिए बिस्तर गीला करता है। तो सोने से पहले बालकों को खूब लाड़ प्यार करें, पूरे दिन भी लाड़ प्यार करें और सोते समय खास करके बहुत लाड़ प्यार करें। बच्चा को एहसास हो जाए कि आप आप ही उसकी माँ हैं, वो आप ही का बेटा है, आप ही के बालक है, आप ही की बच्ची है। जब वह उसको ऐसा एहसास होने लगेगा कि आप ही का है, आप ही का है, तो बालक ऐसा व्यवहार नहीं करेगा। और रात्रि में दो या तीन बार उठा करके उसको पेशाब कराने के लिए ले जाए। बालक को डर से दूर रखें, किसी भी प्रकार को भय नहीं होने दें। मैं छोटी सी थी तो मैं बताऊं, मैं अपने पिताजी के साथ रहती थी और वहीं पर एक टीचर थी, वो टीचर बहुत अच्छी थी। मैं भी भूत से बहुत डरती थी। गांव में पली बढ़ी थी तो गांव में लोग सुनाते थे कि अरे उस पीपल के पेड़ या बर के पेड़ के ऊपर तो प्रेत रहता है और रात्रि में वो निकल जाता है और उसे डराता है।
ठीक है, तो मैं भी डर जाती थी, है ना। और उन खुदा न खास्ते मेरी वो पास में रहती थी टीचर, उनके साथ में रात में सोने जाती थी। मैं बड़ी थी, चौथी पाँचवीं क्लास में पढ़ती थी, तो मैं कहती थी दीदी जी मुझे बहुत डर लगता है भूत से। वो बोलती थी भूत से मुझे डर ही नहीं लगता, मैं तो भूत को ना चप्पल लेके मारती हूँ, रात्रि में चप्पल से मारती हूँ। और ये स्थिति उन्होंने इतना भूत की कहानियाँ कि मार मार के सुनाई कि भूत तो कुछ होता नहीं है, भूत कुछ होता नहीं है। और आज मुझे ऐसा एहसास होता है कि भूत कहीं नहीं है, भूत वास्तव में चीज़ नहीं होता, भूत है ही नहीं, है ना। तो भय, बालकों को भय से दूर रखिए। और वर्तमान में अब तो पहले वाली ज़माना चला गया, अब वर्तमान में तो आपके यहाँ लाइट है, जीरो वाट का बल्ब आप अपने बाथरूम में जला करके रखें, कमरे में जला करके रखें, जिससे कि रोशनी होता रहे और बालक जब आंख खोले तो उसको किसी प्रकार का कोई डर और भय नहीं उत्पन्न हो। बालक में आत्मविश्वास को जागृत करें, उन्हें काल्पनिक कथाएं जो डरावनी वाली है वैसा नहीं कहें, बल्कि साहसिक कहानियां उनको बताएं। भूत प्रेत की भी सुनानी तो साहसिक कहानियां सुनाएं, जैसे कि मैंने आपको बताया मेरी टीचर सुनाया करती थी। और अगर कभी पेशाब इतना करने पर भी अगर बालक पेशाब कर देता है तो को हो सकता है उसे कोई ना कोई शारीरिक समस्या हो, तो शारीरिक समस्या को, मूत्र संस्थान संस्थान संबंधी समस्या को या न्यूरन संबंधी समस्या को किसी अच्छे चिकित्सक से जाकर के दिखाइए। उनको लज्जित मत कीजिए, उनको अपमानित मत कीजिए, उनको सबके सामने मत कहिए कि बस ये पंद्रह साल का हो गया बिस्तर पर पेशाब करता है, इतना बड़ा हो गया बिस्तर पर पेशाब करता है, ऐसी बात मत कहें। और उनकी समस्या का निराकरण सहानुभूतिपूर्ण तरीके से करें, यही है उनकी समस्या का समाधान। तो चलिए आज मैं अपनी बातों के यहीं विराम देती हूँ, फिर मिलती हूँ मैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। तब तक दो इजाज़त जाने के लिए, ओके बाय बाय।